1973 में arab oil embargo हुआ, जिसके कारण सऊदी अरब ने बहुत सी कंट्रीज को ऑयल सप्लाई करना बंद कर दिया, जिसमें से एक यूएस भी था। और इस कारण यूएस में ऑयल की प्राइसेस में ड्रास्टिकली इंक्रीमेंट हुआ, वहां ऑयल की कमी हो गई और बहुत से कॉर्पोरेशन बैंकरप्ट हो गए और वहां की ऑटोमोटिव इंडस्ट्री में कार की डिमांड लगभग जीरो हो गई। तब स्टैनली meyer को एक आइडिया आया कि क्यों ना एक ऐसी कार बनाई जाए जो कि ऑटो इंडस्ट्री में एक रिवॉल्यूशन ला दे और यूएस की ऑयल एंड fossilfuels के ऊपर डिपेंडेंसी को खत्म कर दे। और फिर लगभग 20 साल के हार्ड वर्क के बाद उन्होंने बनाया water fuel cell और क्लेम किया कि इस डिवाइस से हम कार को पानी की हेल्प से भी चला सकते हैं इंस्टेड ऑफ गैसोलीन। फिर चाहे वो टैप वाटर हो, रेन वाटर हो या फिर ओशन वाटर हो, ये सब में इफेक्टिवली काम करती। और उन्होंने पानी को इसलिए चूज किया क्योंकि पानी इजीली अवेलेबल है और एबंडेंस में मौजूद है। Basically water fuel cell water molecules को ब्रेक करता हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन में, then hydrogen को यूज करता एज अ फ्यूल, और इसके कारण एनवायरनमेंट को कोई नुकसान भी नहीं होता। उन्होंने बताया कि इस डिवाइस को कार में फिट करने के बाद कोई भी कार वाटर फ्यूल्ड कार बन जाएगी। उसके बाद उन्होंने खुद की एक बग्गी बनाई जिसमें कि उन्होंने खुद का बनाया हुआ वाटर फ्यूल सेल फिट किया और क्लेम किया कि उनकी ये कार सिर्फ 22 गैलन पानी के यूज से एलए से न्यूयॉर्क जा सकती है। फिर 1996 में उन्होंने यूएस में अपनी बग्गी के जगह जगह डेमोन्स्ट्रेशन दिए और जिन भी लोगों ने उनकी कार को देखा उन सभी ने इसे एक रिवॉल्यूशनरी कॉन्सेप्ट बताया। फिर इसके कुछ टाइम बाद ही उनके इस इन्वेंशन के लिए उन्हें इन्वेस्टर्स भी मिल गए। उसके बाद उनके इन्वेस्टर्स ने एक एक्सपर्ट विटनेस भेजा ताकि वो कार को ठीक से एग्जामिन कर पाए, लेकिन meyer ने उन्हें यह कहकर मना कर दिया कि उनका ये इन्वेंशन अभी पेटेंट पेंडिंग है और अंडर इन्वेस्टिगेशन है बाय पेटेंट ऑफिस और department of energy and military. और फिर शुरू हुए लीगल इश्यूज। उन्हीं के इन्वेस्टर्स ने उन पर लॉ सूट फाइल कर दिया, जिसके बाद कोर्ट ने 3 एक्सपर्ट भेजे उनकी कार को एग्जामिन करने के लिए और उन्होंने कोर्ट में यह बताया कि meyer एक फ्रॉड इंसान है और उनका ये इन्वेंशन रेवोल्यूशनरी कॉन्सेप्ट नहीं है बल्कि एक कन्वेंशनल इलेक्ट्रोलाइसिस है। इवन उन पर मनी लॉन्ड्रिंग का केस भी चला जिसमें कि उन्हें गिल्टी पाया गया और उन्हें इन्वेस्टर्स को $25,000 रीपे करने पड़े। और मैं आपको बता दूं कि स्टैनली meyer के बहुत से national and international scientific board and organisation में बहुत अच्छी रेपुटेशन थी। उन्हें 1993 में इन्वेंटर ऑफ the year का अवार्ड भी मिल चुका था और उनके नाम पर 42 से भी ज़्यादा पेटेंट थे। और फिर 1998 में मिस्टीरियसली उनका मर्डर हो गया।
हुआ यूं कि 20 मार्च 1998 को दो बेल्जियन उनसे मिलने आए, जिन्होंने कि मायर को बताया कि वो इन्वेस्टर्स हैं और उनके इन्वेंशन में काफ़ी इंटरेस्टेड है। उसके बाद वो इन्वेस्टर्स स्टैनली मायर और स्टीफन मायर, जो कि उनके भाई हैं, चारों रेस्टोरेंट गए। मीटिंग के बाद इन्वेस्टर्स वहां से चले गए और जैसे ही स्टैनली ने वहां क्रैनबेरी जूस का सिप लिया, विद इन अ मिनट उन्होंने अपने नेक को ग्रैब किया और तुरंत पार्किंग लॉट की तरफ भागे, जहां की उन्हें बहुत सी वॉमिटिंग हुई और मरते वक्त उनके लास्ट वर्ड थे दे पॉइजन मी। बाद में स्टीफन मायर ने मीडिया को बताया कि उनका मर्डर एक कॉन्स्पिरेसी था, क्योंकि उनके इन्वेंशन ने वर्ल्ड वाइड बहुत से बड़े बड़े ऑफिशियल्स का ध्यान अपनी ओर खींचा था। उन्होंने बताया कि आए दिन अलग अलग कंट्रीज से मिस्टीरियस विजिटर्स और बड़े बड़े ऑयल एंड गैस कॉर्पोरेशन के ऑफिशियल्स उनसे मिलने आते और उन्हें बिग अमाउंट ऑफर करते। कई बार उन्हें धमकियां भी मिलती। इवन यूएस गवर्नमेंट ने उन पर स्पाइंग करना भी शुरू कर दिया था और पेंटागन ने भी उनके इस इन्वेंशन में काफी इंटरेस्ट दिखाया था। लेकिन स्टैनली ने सबको मना कर दिया था, क्योंकि स्टैनली का ये इन्वेंशन आम लोगों के लिए था, जबकि बड़े बड़े कॉर्पोरेशन सिर्फ अपना प्रॉफिट देख रहे थे, इसीलिए उनका मर्डर कर दिया गया। मर्डर होने के 3 दिन बाद फेडरल ऑफिशियल स्टैनली के घर गए और इन्वेंशन रिलेटेड सारे डॉक्यूमेंट्स और इंस्ट्रूमेंट जब्त करके अपने साथ ले गए। और उसके 3 महीने बाद उनकी ऑटोप्सी रिपोर्ट में डेथ का रीजन था सेरेब्रल एन्यूरिज्म, जिसे कि ज्यादातर लोग नहीं मानते। पर यह कोई इकलौता ऐसा केस नहीं था जब इन्वेंटर का या तो मर्डर कर दिया गया हो या पूरी की पूरी कंपनी बंद हो गई हो।
With oil prices
for example 2008 में जीनपैक्स, जो कि एक जापानीज कंपनी थी, उन्होंने अपनी water powered car Launch की, जिसका कि वेरिफिकेशन खुद पेटेंट ऑफिस भी कर चुका है, यानी कि ये कार रियलिटी में पानी से चलती थी।
true. The car that runs on
लेकिन फिर विद इन ए ईयर उसने अपने सारे प्रोडक्ट डिस्प्ले करना बंद कर दिए और वो पूरी तरह बंद हो गई, जिसका वैलिड रीजन अभी भी लोगों को नहीं पता। सो सोचने वाली बात यह है कि अगर ये इन्वेंशन आम लोगों तक आ जाता तो हमें तो इसका प्रॉफिट होता, लेकिन सबसे ज्यादा नुकसान होता big oil and gas corporation को, जिनका कि ईयरली टर्नओवर he trillions of dollar का है, और साथ ही साथ उन गवर्नमेंट का भी जो कि अंडर कंट्रोल्ड है इन कॉर्पोरेशन के, जो कि सपोर्ट करती है ट्रेडिशनल energy प्रोडक्शन को वाया fossilfuels सब्सिडीज। क्योंकि water powered car के यूज से हमारे fossilfuels के ऊपर डिपेंडेंसी खत्म हो जाती और ये कॉर्पोरेशन बैंकरप्ट हो जाते, और क्या पता शायद ग्लोबल वार्मिंग जैसे सीरियस थ्रेट को अभी हमें फेस नहीं करना पड़ता। तो आप लोगों की क्या राय है स्टैनली मायर के इन्वेंशन को लेकर? क्या उनका मर्डर एक कॉन्स्पिरेसी था या फिर वो एक फ्रॉड थे? प्लीज नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके अपने व्यूज जरूर शेयर करें। सो आज के इस वीडियो को यहीं विराम देते हैं, और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, इस पर कमेंट कीजिए, इसे शेयर कीजिए, और अगर नए हो तो सब्सक्राइब कीजिए। बाय।